डियर चिल्ड्रंस, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study with Dular में। बच्चों, आप लोगों को मैं पहले भी बतला चुका हूँ कि आप लोग वन क्लास से जिस प्रकार से आगे बढ़ते जाएंगे, जानवरों के बारे में कोई ना कोई सब्जेक्ट आपको साइंस में मिलेगा ही, और हर क्लास में कुछ ना कुछ विस्तार बतलाते हुए आगे बढ़ते जाएगा, उसके बारे में और भी जानकारियाँ देते जाएगा। तो आज मैं जो चैप्टर पढ़ा रहा हूँ इसमें भी जानवरों के बारे में दिया हुआ है। और आइए देखते हैं हम लोग कि ये कौन से क्लास से है। ये है क्लास थ्री का साइंस बुक और चैप्टर है 1.4। चैप्टर का नाम है AnimalsSmallandBig, जानवर छोटे और बड़े। तो बड़े और छोटे जानवरों के बारे में इस चैप्टर में बतलाया गया है। तो आइए हम लोग इसको पढ़ना शुरू करते हैं। Animals are found everywhere in the forest, mountains, deserts, sea and oceans. जानवर सभी जगह पाए जाते हैं, जंगलों में, पहाड़ों में, मरुस्थलों में, समुद्र में और महासागर में। The shape and size of animals vary as well their habit and habitat. उनकी आदत और उनके आवास के अनुसार जानवरों के रूप और आकार कई प्रकार के होते हैं। The largest land animal is the African elephant. सबसे बड़ा स्थलीय जानवर अफ्रीकन हाथी है। The other large animals are tiger, lion, bear etc. दूसरे बड़े जानवर हैं बाघ, सिंह, भालू इत्यादि। The largest water animal is blue whale. सबसे बड़ा जलीय जीव ब्लू व्हेल है। They are about six thousand K G in weight. वह लगभग छः हज़ार किलोग्राम वजन का होता है। Some animals are very tall on earth, example giraffe. कुछ जानवर इस धरती पर बहुत ऊंचे होते हैं, जैसे कि giraffe. The largest bird is ostrich. सबसे बड़ा पक्षी ऑस्ट्रिच, ऑस्ट्रिच का मतलब होता है शुतुरमुर्ग। सबसे बड़ा पक्षी शुतुरमुर्ग होता है। Some animals are small like cat, dog, rat, housefly and etc. कुछ जानवर छोटे होते हैं जैसे कि बिल्ली, कुत्ता, चूहा, मक्खी, चींटी इत्यादि। According to shape some animals are long as snake, some have a streamline body as fish. रूप के अनुसार कुछ जानवर लंबे होते हैं जैसे कि सांप, कुछ जानवर के सुगठित शरीर होता है जैसे कि मछली। Some have hollow bones and feathers birds. कुछ जानवर के सुरंगदार हड्डी और पंख होते हैं जैसे कि पक्षी। Some animals have compact body and have four legs as dog. कुछ जानवर के शरीर ठोस होते हैं और चार टांगे होती है जैसे कि कुत्ता।
Like plants, animals are found in appropriate climate in different regions of the earth such as polar region, as penguin, polar bear, etc. पौधों की तरह जानवर ध्रुवीय क्षेत्र जैसे पृथ्वी के विभिन्न क्षेत्रों में उपयुक्त वातावरण में पाए जाते हैं, जैसे कि पेंगुइन, ध्रुवीय भालू इत्यादि। Some animals, dinosaurs and dodo become extinct. कुछ जानवर जैसे कि डायनासोर और डोडो प्रायः विलुप्त हो चुके हैं। लेग्स एंड टेल्स, पैर और पूंछ। Legs is very important part of animal body. पैर जानवरों का बहुत महत्वपूर्ण अंग है। It helps the animals in locomotion. यह चलने फिरने में जानवरों को मदद करता है। Some animals have two legs, some have four, some have more than four and some have no leg. कुछ जानवरों के दो पैर होते हैं, कुछ के चार होते हैं, कुछ के चार से अधिक होते हैं और कुछ का पैर होता ही नहीं। Apes has only two legs but monkey, dog, lion, elephant etc all have four legs. लंगूर का सिर्फ दो पैर होता है, लेकिन बंदर, कुत्ता, शेर, हाथी आदि के चार पैर होते हैं। Very small animals like insects have more than four legs. बहुत छोटे जानवर जैसे कि कीट पतंगों के चार पैर से अधिक होते हैं। Snake and worms do not bear leg. सांप और कीड़ों के पैर नहीं होते। Tail is another important part of animal body. पूंछ जानवरों के दूसरा सबसे महत्वपूर्ण अंग है। Animals use their tails for different purposes. जानवर इसका उपयोग अलग-अलग उद्देश्य के लिए करते हैं। Some animals express emotions like dog. कुछ जानवर अपनी भावनाओं को दिखाने के लिए इसका प्रयोग करते हैं, जैसे कि कुत्ता। Some use their tails to balance their body like kangaroo and squirrel. कुछ जानवर अपने शारीरिक संतुलन को बनाने के लिए इसका उपयोग करते हैं, जैसे कि कंगारू और गिलहरी। Some animals swing from one branch to another like monkey. कुछ जानवर एक डाल से दूसरे डाल में छलांग लगाने के लिए पूंछ का उपयोग करते हैं, जैसे कि बंदर। Fish and birds use their tail to change direction in water and air respectively. मछली और पक्षी अपने पूंछ उपयोग क्रमशः पानी में दिशा बदलने के लिए और हवा में दिशा बदलने के लिए करते हैं। क्रीप, क्रॉल एंड फ्लाई, रेंगना, घिसटना और उड़ना। You have seen some small animals flying और crawling near about the house, garden etc. आपने अपने घर या बगीचे के आसपास छोटे जानवरों को देखा होगा जो उड़ते हैं या घिसटते हैं।
All animals that crawl, creep or fly are not insects. वैसे सभी जानवर जो घिसटते, रेंगते या उड़ते हैं सभी कीट पतंग नहीं होते। Animals like ant, cockroach, housefly are often seen in and around the house. जानवर जैसे कि चींटी, तिलचट्टा, मक्खी अक्सर हमारे घर के आसपास दिखाई देते हैं। They are called insects. ये सभी कीट पतंग होते हैं। Insects vary in shape and size. कीट पतंगों के विभिन्न रूप और आकार होते हैं। It has six legs and body divided into three parts, head, thorax and abdomen. इसके छह पैर होते हैं और तीन भागों में बटा हुआ शरीर होता है जो सिर, वक्ष और उदर भाग होता है। They bear two antenna. उसका दो मूछ होता है। They have soft body. उसका शरीर कोमल होता है। Some insects can creep and fly also, example cockroach, grasshopper etc. कुछ जानवर रेंगते हैं और उड़ते भी हैं, जैसे कि तिलचट्टा, फतिंगा इत्यादि। Some animals like butterfly, bee, fly, mosquito etc have wings and can fly. कुछ जानवर जैसे कि तितली, मधुमक्खी, मक्खी, मच्छर आदि के पंख होते हैं जिससे वे उड़ सकते हैं। Reptile is a group of animals which crawl. रेंगने वाले जानवरों के समूह को सरीसृप कहते हैं। रेप्टाइल का हिंदी अर्थ होता है सरीसृप। In this group some are big animals like crocodile. इस समूह के कुछ जानवर बड़े होते हैं जैसे कि मगरमच्छ। But some are small like lizard. लेकिन कुछ छोटे भी होते हैं जैसे कि छिपकली। इंसेक्ट हाइड, कीट पतंगों का छिपना, वे किस प्रकार से छिपते हैं। Most small animals and very small animals hide to protect themselves from enemies and cold. अधिकतर छोटे जानवर और बहुत छोटे जानवर शत्रुओं से और ठंड से बचने के लिए छिप जाते हैं। Hidden habit of very small animals is an important feature. छोटे जानवरों की यह छिपने की आदत एक विशेष गुण है। They hide themselves in small corners of the houses, under logs of wood, stone, dark and moist places. वे अपने आप को घर के कोने में, लकड़ियों के लट्ठे के नीचे, पत्थरों के पास, अंधेरों में या नमी वाले जगहों में छिपा लेते हैं। Some insects body colour matches with their surrounding and they can not be spotted by enemies like grasshopper and caterpillar. कुछ कीट पतंगों के शरीर का रंग उसके आसपास के परिवेश से मिलते जुलते हैं, जिसके कारण अपने शत्रुओं द्वारा वे पहचाने नहीं जाते, जैसे कि ग्रासहॉपर और कैटरपिलर।
इंसेक्ट्स नेचर, कीट पतंगों के स्वभाव। Some creepy crawlies and flyers are harmful for us. कुछ ऐसे रेंगने वाले, घिसटने वाले और उड़ने वाले कीट हमारे लिए हानिकारक होते हैं। They bite and make us ill. उसके काटने से हम बीमार पड़ सकते हैं। Insects like bee and wasp have a sting that cause pain, redness and swelling on the skin. कीट जैसे कि मधुमक्खी और ततैया के डंक होते हैं जिसके कारण त्वचा में दर्द, लालपन और सूजन हो जाता है। Mosquitoes bite and cause diseases called malaria, dengue etc. मच्छर भी काटते हैं और मलेरिया, डेंगू आदि बीमारी के कारण बनते हैं। Housefly sit on garbages and rotten food. घरेलू मक्खी कचरा में बैठते हैं और खराब हो चुके भोजन में बैठते हैं। They transfer germs from there to fresh food items. वे वहाँ से साफ स्वच्छ भोजन में कीटाणुओं को स्थानांतरित करते हैं। They also cause diseases like dysentery, cholera etc. वे भी पेचिश, हैजा आदि बीमारियों के कारण होते हैं। We can prevent them by keeping our surroundings clean, keeping food covered etc. हम इसे रोक सकते हैं अपने आसपास के परिवेश को साफ रखकर, भोजन को ढक कर रखने से, इस प्रकार के और उपायों को अपनाकर। Spider is a very small animal that belongs to Arthropoda. मकड़ी एक बहुत छोटा जानवर है जो संधिपाद से संबंधित है। संधिपाद का मतलब होता है सामान्य कीटों से अधिक पैर होना। सामान्य कीटों का छह पैर होता है परंतु मकड़ी का आठ पैर होता है। It means animals having jointed legs. इसका मतलब है वैसे जानवर जिसके कई पैर होते हैं। They are neither insect nor worms. वह ना तो कीट है और ना ही कीड़ा है। They have eight legs. उसका आठ पैर होता है। Spider weaves its home in the form of web with a liquid that comes out of tiny holes from its back end. मकड़ी एक प्रकार के तरल पदार्थ से अपने घर को एक जाल के रूप में बुनता है। यह तरल पदार्थ उसके पीछे के अंतिम भाग से एक छोटे छिद्र से निकलता है। This liquid is very thin and strong like thread. यह तरल पदार्थ बहुत ही पतला और मजबूत धागे के जैसा होता है। Insects are trapped in it and are eaten by spider. कीट इस जाल में फंस जाते हैं और मकड़ी के द्वारा खा लिया जाता है।
बर्ड्स, पक्षियाँ। Birds are animals that have wings and can fly. पक्षी वैसे जानवर हैं जिसके पंख होते हैं और वे उड़ सकते हैं। They have special features that help them to do so. उसमें विशेष गुण होता है जो उसे ऐसा करने में मदद करता है। How birds are different from other animals. पक्षी दूसरे जानवरों से किस प्रकार अलग हैं? Birds are the only animals with feathers on their wings that help them to fly. सिर्फ पक्षी ही एक ऐसा जानवर है जिसके डैनों में पंख होता है जो उसे उड़ने में मदद करता है। They have two legs, two wings and a beak. उसका दो पैर, दो पंख और एक चोंच होता है। Their body is boat shaped. उसका शरीर नाव के आकार का होता है। They have strong and light bones. उसकी हड्डियाँ मजबूत और हल्की होती है। They have strong chest muscle that help to flap the wings up and down. उसके वक्ष की मांसपेशियाँ बहुत मजबूत होती है जो उसके पंख को ऊपर नीचे फड़फड़ाने में मदद करती है। Let's see what type of feathers bird have. आइए देखते हैं पक्षियों में किस प्रकार के पंख होते हैं। फ्लाइट फीदर्स, उड़ने वाला पंख। These are long feathers that cover the bird's wings and tail bones. ये लंबे पंख होते हैं जो पक्षी के डैने और पुच्छ की हड्डियों को ढके रहते हैं। They help the bird to fly and change direction while flying. ये पक्षियों को उड़ने में और उड़ने के दौरान दिशा बदलने में मदद करता है। डाउन फीदर्स, निचला पंख। These are short and soft feathers that keep the body of the bird warm. ये छोटे और मुलायम पंख होते हैं जो पक्षियों के शरीर को गर्म रखते हैं। बॉडी फीदर्स, शारीरिक पंख। These feathers cover the bird's entire body and give its shape. ये पंख पक्षी के पूरे शरीर को ढकता है और उसके शरीर को एक आकार देता है। Some birds like parrot and peacock have coloured feathers. कुछ पक्षी जैसे कि तोता और मोर के पंख रंगीन होते हैं। Do all birds fly in the same way? क्या सभी पक्षियों के उड़ने का तरीका एक होता है? Crane and goose are birds that fly very long distances. सारस और हंस ऐसे पक्षी हैं जो बहुत लंबी दूरी तक उड़ते हैं। Hen and peacock fly short distances. मुर्गी और मोर छोटी दूरी तक उड़ते हैं। Eagle and vulture fly high in the sky. चील और गिद्ध आसमान में बहुत ऊंचे तक उड़ते हैं। Sparrow and bulbul fly at lower heights. गौरैया और बुलबुल कम ऊंचाई तक उड़ते हैं।
Some birds are big and have heavy bodies like ostrich, emu and penguin, so they cannot fly. कुछ पक्षी बड़े होते हैं और उसका शरीर बहुत भारी होता है, जैसे कि शुतुरमुर्ग, ईमू और पेंगुइन, इसलिए वे उड़ नहीं सकते। Why do birds make nests? पक्षियाँ घोंसला क्यों बनाते हैं? Every living organisms need house. सभी सजीवों को घर की आवश्यकता होती है। Nest is the house of a bird which it make when it has to lay eggs. घोंसला पक्षी का घर होता है जिसे वह अंडे देने के समय बनाता है। Birds use different materials like grass, twigs, thread, etc to make nest. Bird make nest in different places. पक्षियाँ घोंसला बनाने के लिए अलग-अलग चीज़ें उपयोग करते हैं, जैसे कि घास, तिनका, धागा इत्यादि। पक्षियाँ अलग-अलग जगहों में घोंसला बनाते हैं। Bulbul makes a cup shaped nest in hedges and bushes. Bulbul cup आकार का घोंसला बनाती है किसी बाड़ा या झाड़ी में। Tailor bird weaves its nest with leaves using its beak. दर्जिन पक्षी अपने चोंच से पत्तियों को बुनकर अपना घोंसला बनाती है। Vulture makes its nest on a high branch using twigs. गिद्ध अपना घोंसला ऊंची शाखा पर तिनकों का उपयोग कर बनाती है। Woodpecker drills holes with its beak on the tree trunk to make its nest. यहाँ पे वुड कीपर लिख दिया है, यहाँ पे वुडपीकर होना चाहिए। कठफोड़वा पेड़ के तने को अपने चोंच से छेद कर अपना घोंसला बनाता है। What sounds do birds make? पक्षियाँ कैसे आवाज़ उत्पन्न करती हैं? You will must have heard birds chirping. आप सभी ने पक्षियों के चहचहाने की आवाज़ जरूर सुना होगा। Birds usually communicate with two types of sounds. पक्षियाँ सामान्य रूप से सूचित करने के लिए दो तरह के आवाज़ करते हैं। They make a call which is a single sound like a squawk that is often repeated. वे किसी को बुलाने के लिए चूं चूं की ध्वनि करते हैं जिसे वे बार बार दोहराते हैं। Birds sing a song which is a series of notes that follow a definite pattern. पक्षियाँ गीत गाते हैं जो रचित श्रृंखला सी होती है। यह एक निश्चित लय को अनुसरण करती है। Some birds like stork and pelican make no sound. कुछ पक्षी जैसे कि सारस और पेलिकन कोई आवाज़ नहीं करते। What do birds eat? पक्षियाँ क्या खाते हैं?
Birds also need food to live like other living beings. दूसरे सजीवों की भांति पक्षियों को भी भोजन की आवश्यकता होती है। They pick their food with their beaks. वे अपना भोजन अपनी चोंच से खाते हैं। A bird's beak and claw tell us a lot about the food that it eats. एक पक्षी का चोंच और पंजा उसके खाने के बारे में बहुत कुछ बता देता है। यहाँ पे आप देख रहे हैं इसका बना हुआ है काइंड ऑफ बिक। ये इस प्रकार का जिसका पंजा और बिक होता है वो इस तरह का पक्षी होता है और इस तरह से वो, इस प्रकार का भोजन वो खाता है। तो यहाँ पे एक चार्ट दिया हुआ है, आप अपने बुक में इसको देख सकते हैं। वाटर क्लाउज, पंजे क्या है? A claw is curved horny nail. पंजा टेढ़ा और कठोर नाखून होता है। Birds have two feet with four toes on each and a claw on each toe. पक्षी के दो पैर होते हैं और एक पैर में चार उंगली और प्रत्येक उंगली में एक नाखून होता है। Birds walk and perch on trees with their feet. पक्षियां अपने पैरों से पेड़ों पर चलते हैं और फुदकते हैं। They use their claws to catch and hold food and to protect themselves from their enemies. वे अपने पंजे का उपयोग भोजन को पकड़ने में करते हैं और शत्रुओं से अपनी रक्षा करने के लिए करते हैं। What are migratory birds? प्रवासी पक्षी क्या है? Some birds like Siberian crane and Arctic tern fly to warm places when it becomes difficult to find food due to cold weather. कुछ पक्षी जैसे कि साइबेरियन सारस और आर्कटिक टर्न उड़कर गर्म जगहों में चले जाते हैं जब उसे ठंड मौसम के कारण खाना ढूंढने में समस्या होती है। This movement of birds from cold to warmer places every year is called migration. पक्षियों के ऐसे गति जिसमें वे हर वर्ष ठंड जगह से गर्म जगह में जाते हैं प्रवास कहते हैं। They returns when the weather become favourable. वे फिर से वापस आ जाते हैं जब मौसम उनके अनुकूल हो जाता है। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो जाता है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। यहाँ पे कीवर्ड दिया हुआ है इस चैप्टर का और इसमें इसका क्वेश्चन जो दिया हुआ है यहाँ पे वन नंबर पे आंसर द फॉलोइंग ये क्वेश्चन है। टू नंबर पे फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है और इसके अलावा इसके अलावा थ्री नंबर में ट्रू फॉल्स दिया हुआ है।
और क्वेश्चन नंबर 4 में मैच द फॉलोइंग, और 5 नंबर में give 2 examples of each, इसका 2 एग्जाम्पल देना है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के दिखाता हूँ। 1.4 का question answer, answer the following. What are the shapes of animals? The shapes of animals are various as well their habit and habitat. What are the uses of tails in animals? Animals use their tails for different purposes. Dog expresses their emotions, kangaroo and squirrel make their body balance, fish and birds use their tails to change direction. Why does insect hide? Insects hide to protect themselves from enemies and cold. How are insects harmful? Insects are harmful for us. They bite and make us ill. Mosquitoes cause diseases like malaria, dengue, etc. How can we be safe from harmful insects? We can be safe from them by keeping our surroundings clean, keeping food covered, etc. What are reptiles? Reptiles are a group of animals which crawl. What do birds use their claws for? They use their claws to catch and hold food and to protect themselves from their enemies. Write the features that make birds different from other animals. Birds are the only animals with feathers on their wings that help them to fly. Their body is boat-shaped. They have strong and light bones. What sound do birds make? Birds make a sound of chirping. They communicate with two types of sounds. They make a call in a single sound and sing a song in a definite pattern. What is migration? Why do birds migrate? The movement of birds from cold to warmer places every year is called migration. Birds migrate warm places when they become difficult to find food due to cold weather. Question number 2 में फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है, इसका डायरेक्ट यहाँ पे आंसर दिया हुआ है, आप इसको देखकर अपने बुक में भर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 में ट्रू फॉल्स दिया हुआ है, तो ट्रू फॉल्स के लिए टी और एफ लगाया हुआ है, आप इसको देखकर अपने बुक में ट्रू फॉल्स लगा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 में मैच द फॉलोइंग दिया हुआ है, तो इसका भी डायरेक्ट यहाँ पे आंसर दिया हुआ है, आप यहाँ से अपने बुक पे मैच कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 में 2 एग्जाम्पल्स देने के लिए बोला गया है, तो यहाँ पे 2 एग्जाम्पल्स दे दिया गया है, इसका भी डायरेक्ट आंसर है, आप इसको देखकर अपने बुक में भर सकते हैं। और यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो जाता है। आपको अगर हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे, तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।